सूलादा सालन दुखांदी रोटी सूलादा सालन आहिदा बालन बादनी माए नी में किनो आखां बाप से रादे ताज मुहम्मद ते मावा ठंडी आचावां बाप से रादे ताज मुहम्मद मावा ठंडी आचावां हर चीज बजार और मुल लब जादी ते नई लबदियां ने मावा माए नी में किनो आखां दर्द विछोड़ता हालनी माए ने किनो आखां कवे हुसेन फकीर नमारा कवे हुसेन फकीर साइदा शाह मिलेता हो माने हालनी माए में किनो आखां दर्द विछोड़ता हालनी माए ने किनो आखां बाप मरे सिर नंगा हो बे वीर मरे कंड खाली बाप मरे सिर नंगा हो ते वीर मरे कंड खाली मावाबा जो जो मुहम्मद वक्षां कौन करे रखवाली माए में किनो आखां दर्द विछोड़ता हालनी माए में किनो आखां माए आजा मुख दिखला जा माए आजा मुख दिखला जा जा कोई न पुछे दा हालनी माए दिले किनो आखां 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 मुहम्मद खातमन नभीन वाला आलही वासाबही अच्पईन कुरान पाक में अल्लह रबु लिज्जत ने कई मकामात पर ये रिशाद है कि मेरा शुक्र अदा करो और अपने वालदेन का शुक्र अदा करो और वालदेन वो हस्ती हैं कि परवर्दिगार आलम ने उनके सिवा किसी और का नाम इस तरह से नहीं लिया कि मेरा शुक्र अदा करो और अपने वालदेन का भी शुक्र अदा करो एक मरतबा एक शघावी नभी रहमत मुहमद मुस्तफ़ा अलहिए वालिवासलम के पास आए और पूछा कि मेरे हुस्ने सलुक का सबसे ज्यादा हगदार कौन है तो आप सर अलहिए वालिवासलम ने फरमाया तुम्हारी माँ ये सवाल उन्होंने तीन मरतबा पूछा और तीनों मरतबा आप सर अलाहू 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 उनका तारूप है आप से कराते चलें और फिर सिलसले शुरूँ होगा सवाल जवाब का तो मेरे अदाई तरफ तरफ तश्री फर्मा है आलिमा सबाहत रमजान साहबा असलाम अलेकुम और आपके बराबर में तश्री फर्मा है असलाम अलेकुम, प्रोग्यम में खुश्याम दें, सबसे पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि कुरान और हदीस में वालदेन की अजमत क्या बियान की गई है? आउज़ बिल्लाहिन श्यद्वान और रजीम, बिस्मिल्लाहिर रर्रह्मान और रहीम, महुत शुक्रिया, सबसे पहले तो जो आज कलाम पढ़ा गया मा के हवाले से, बड़ा दिल में एक गुदाज और एक शफकत जो वालदेन के हवाले से पैदा हो जाती है, इसकी कुरान पाक और अधिस की रूर से अजमत जाने से पहले ये जान लेजिए कि हम जो यहां बैटे हैं हमारा वजूद जो है न वो हमारे माबाब की बदा ए बड़ा है कि ये खुद्रत इस चीज़ से बेन्याज है कि वो माबाप के बेगार भी पैदा करने पर गादिर है मगर उसके बावजूद इनसानों को उसने न्याजमन रखने के लिए कुबसूरत रिश्टे अता फर्माने के लिए माबाप की अजमत को बताने के लिए माबाप के जरीए दुनिया में भेजा वाह बहुत खुशूरत करीम में सुरह अनकबूद आयत नमबर आठ में अल्ला तबारग आशाद फर्माता है हमने इनसान को नसीहत की है कि वो वालदेन के साथ हुसने सुलूद करे यहां पर बिल अमुम किसी मुमिन के लिए नहीं कहा क्योंके गुरान करीम कुल इनसानियत के लिए है तो हर एक के लिए कहा कि इनसान को हमने उसने सुलूद का हुकम दिया है कि तुम अपने वालदेन के साथ अच्छा सुलूद करो अब उसने सुलूक में इतना कुछ आ जाता है जिसमें हमें आदिसे करीमा ब्रीफ करती है कि हमें किस तरीके से वालदین के साथ अच्छा सुलूक करना चाहिए फिर मैं मा की अजमत के वाले से सिर्फ एक जुम्ला बड़ा खुसरत कहूंगी कि मा के कदमों तले जन्नत है बस यहां पर तो बात ही खता हो जाती है जी हाँ जो अगर जन्नत कमाना चाहते हो तो वालदین से अच्छा सलूक करो जी हाँ बल्ले कुल जन्नत नहीं कमानी तो फिर जो चाहो करते रहो जी हाँ यही हमारा असासा है एक मूमिन का एक मुसल्मान का और एक इनसान चाहता है कि उसे अच्छा सा अच्छा बडला मिले तो जन्नत से बहतर क्या है बेश्च्छ बहुत को तले यह रख दिया गया है यह इसके अजमत के निशानी है बहुत अच्छा आपने फरमाया और कनीस फात्मा से आपसे जाना चाहूंगी कि हम जो वालदेन से अच्छा सलूक करते है तो अल्लह रबुलिजद की बारगाह में इसका कम से कम अजर क्या है जी बिसमिल्ला रह्मान ररहीम साया पदर का साया तूबा से कम नहीं मादर की गोट तखते सुलिमा से कम नहीं जो कुछ माबाब के साय में इनसान हासल करता है उसका इद्राग या उसकी कमी का एहसास वही लोग कर सकते हैं कि जिनको खुदाना फास्ता माबाब का साया महसर ना आया हो परवर्दिगार आलम ने हमें वालदैन अता करके हम पे वो एहसान आजीम किया है और इसके लिए जो सुरह बनी इसराइल ने कहा कि अपने वालदैन के हक में हमेशा दौा करते रहा करो इस अंदाज में कि रब्बिर हम हुमा कमा रब्बियानी सगीरा कि परवर्दिगार मेरे वालदैन पर ऐसा ही रहम कर जैसे उन्होंने बच्पने में मेरे साथ किया और जहां तक बात रही इसकी कि जो कुछ हुसने सलूख हम अपने वालदैन के साथ करते हैं इसका परवर्दिगार आलम की बारगाह में कम से कम अज़र क्या है फराना मैं आपको बताऊं कि इनसान के लिए सबसे मुश्किल मरहला वो कितना ही परेज़गार क्यों नहों आलम नज़ा का है सकरात का जो आलम है जब इस जिसम से रूख को खेचा जाएगा वो इतना मुश्किल मरहला है कि जिसके लिए जनाब मरियम ने ये कहा कि जब जनाब आईसा ने कहा कि मैं आपको जिन्दगी दुबारा देने पर कादर हूँ फर्वर्दिगार एलम ने मुझे यह मूद्जा अता किया है कि मैं मुद्जा अता हूँ आप चाहे तो इस दुन्या में दुबारा आ सकती है तो आपने फर्माया कि मुझे तुम बेहद अजीज हो लेकिन मैं दुबारा मौत की तकलीफ नहीं सह सकती इतना खतरनाक वो वक्त होगा कि जब इस जिसम से रूप को खेचा जाएगा और इसके लिए नबी करीम ने ये कहा कि जो अपने वालिदें के साथ हुसन सुलूग से पेशाता है उसका कम से कम अज्र ये है कि उस पर सकराथ का आलम आसान फर्मा देगा जब जिसम से रूप को खेचा जाएगा वो वक्त परवर्दिगार आलम आलम नजा का जो वक्त होगा वो आसान फर्मा देगा चोटा सा एक वाकिया बयान कर दूँ कि जब आप उसके पास पहुँचे तो देखा कि बहुत ही जाकनी का आलम है आपने उससे कहा कि कलम आतियबा की दिलावत करो उसकी जो जबान थी वो लड़कडा गई वो नहीं ला इलाह इलाला नहीं कह पाया जनाब रसूल खुछा क्या इसकी मा नस्दीक है तो एक खातून सामने आई और उन्होंने कहा मैं इसकी मा हूँ कहा क्या इससे नराज हो कहा हाँ इससे बहुत दिनों से नराज हूँ इससे बात नहीं करती कहा आज इसे माफ कर दो वरना इसकी जिस्म से जान का निकलना असान नहीं होगा तो माबाब को राजी रखना दुनिया में तो जाहरी बात है हमें जाने क्या कि माबाब की दौाओं की बदौलत मिलता है लेकिन आखिरत भी हमारी इस अमर से खाली नहीं है के हम जो कुछ माबाब के साथ यहां करते हैं उसका बदला हमें वहां दी जाता है बहुत खोब बलके जो कहा गया ना के हमें नभी पाकिस अले बाले वाले लुटेंछे बताया के वालदेन का निभाया वा रिष्टा वो वाहित रिष्टा है कि जिसका हमें अजर जो है वो दुनिया में ही मिल जाता है आखरत में तो खर मिलेगा और छोड़ी सी ब्रेक का वक्त हुआ है ब्रेक लेते हैं वापिस आएंगे तो सवाल जो आपका ये सलसला जारी रहेगा Q-Mobile X2 Energy Seals, because the show must go on इस रमजान भी अंधेरे मिटाने में हमारा साथ दें Pepsi Liter of Light आओ रोशनी पहलाए अब से बालों को सिर्फ वाश नहीं करूंगी उन्हें दूंगी नशनुमा और मस्बूती Because New Pantene is more than just a shampoo इसमें हैं ओल की ताकत लिए Pro Vitamins जो दे नशनुमा और मस्बूती जड़ों से सिरों तक बालों को सिर्फ वाश मत करूं उन्हें बनाव stronger Thicker सिर्फ चौदा दिनों में Biggest strong is beautiful New Pantene नया सबसी बहतर Pantene सिर्फ पांच रुपे की साशिर में बेटा रुजा खोल के जब जैसे मेकियों से भरा है माहे रमजान वैसे ही खास कुलाब और बेश कीमत संदल के खाने सरक्याद से भरा है परशी जामे शीरी जल्दी नया पैडल पॉप शॉकले स्टॉबरी कप शॉकलेट और स्टॉबरी का मसेदार कॉमिनेशन एकसाइडिंग चॉकलेट चिप्स की टॉबिंग के साथ इफतार के आउकाद पेश हैं जैस की जानब से विडियो स्ट्रीनिंग म्यूजिक सोशलाइजिंग डाउन्दोडिंग पाकिस्तान के सब से बड़े और पेहत्री डेटा नेटवर्ग जैस के साथ जो आपकी सहूदत और सरूरत के मुताबिख लाया डेली, वीकली और मंतली डेटा बंदू अभी स्टार डबल फो फ्री स्टार टू हैश्मिला जैस दुनिया को बता दू बुनांजा सत्रंगी कलर्स अफ इव नव इंस पुल के नीचे इन बच्चों को बढ़ाती हूँ प्रापर सकूल बृलिंग नहीं है बर किसी को बढ़ाने के लिए इस सब की जरूरत भी नहीं होती जरूरत होती है मैंनत की अच्छे कल की चाहत की एस रमजान बनो अच्छाई की मिसाल क्योंके अच्छे कल की उमीद तुम ही तो हो ममा, मैट्स में स्टार शबबश येलो चॉकलेट बाकी सबजेक्स के लिए पॉल गैविटीज हाँ, आपकी फिक्र जाइज है इस तरह के खाने से हो सकती हैं गैविटीज, इसलिए कोल्गेट इसका प्लस क्याल्शिम फॉमिला, दांतों को रखे म मजबूत और क्याविटीज से महफूज ना क्याविटीज काटा, ना प्यार में चुचाटा गोल्गेट, डेंटिस्ट का तजवीज करता नम्बो वन ब्रांड एविरेस के इतने पास पहुंच गए, हमारे लिए यही बहुत बड़ी बात है तहफूज उसके पेट से होता है, इसलिए आपको चाहिए नेसले नीडो वन प्लास, एक से तीन साल के बच्चों के लिए खास दूद, जिसमें हैं अब जारा मंजर बदलते हैं Q-Mobile E1 की quick charge technology से, इसरे mobiles की मुकाबले में तीन गुना ज्यादा तेज़ चाजिंग होती है तो बुरे वक्ती बैटरी एंड पर अच्छा वक्त, full charge 10 minutes charge, 200 minutes talk time 3 GB RAM and 16 GB ROM 8 MP back and 5 MP front camera Q-Mobile E1 दिल दिल रम्जान, दिल दिल रम्जान, दिल दिल रम्जान, दिल दिल रम्जान असलाम अलेकूम रहमतुलाह वबरकातो हो, यहां गुफ्तुकु हो रही है वालदेन की अज्मत के हवाले से और मैं सवाल करना चाहूंगी नुस्ट आहसान साहिबा आप से तो ऐसी सूरत में अगर एक लड़की शादिश होदा है और उसने अपने वालदेन को भी सुनना है, अपने शोहर की भी बात सुननी है लेकिन उनके दर्मियान कोई ऐसा अखतलाफ पैदा हो गया है, तो फिर लड़की के लिए क्या हुकम है अल्लह और उसके हभीब सुनना अल्यवाले सुनना की तरफ से और उसके हमें इसलाम की दौलत अता की लेकिन जब हमारे सामने इसलाम के बहुत सारे अहकाम आते हैं, तो हम सिर्फ उनको उपर से लेने के आदी होते हैं, कभी हम उनकी हिकमतों पे गौर नहीं करते है इसलाम हमें हर वो हुकम देता है, जो हमारी जिन्दगी में एतदाल और बैलन्स काइम रखता है अब अगर एक खातून जो शादी शुदा है, उसके सामने एक ऐसा मरहला आ जाए, कि शोहर की फर्माबरदारी और माबाप की फर्माबरदारी, इन दोनों के दन्वियान यानि तनाज़ा आ गया, कि तो वो किसको तरजीह दे, यहाँ पर देखें, बीवी के लिए हुकम है औरत के लिए हुकम है कि वो शोहर की फर्माबरदारी करेगी, मर्द के लिए हुकम है कि वो अपने वालदेन की फर्माबरदारी करेगा, इसलिए कि औरत पर शादी के बाद सबसे जादा हक उसके शोहर का होता है, और मर्द पर शादी से पहले भी और शादी के बाद भी زیادہ حق اس کے والدین کا ہوتا ہے جب ہم یہاں دیکھیں تو یہاں ایک بیلنس قائم رہتا ہے ایک اعتدال ہوتا ہے ہم صرف اعتراض کرتے ہیں لیکن اگر ہم اس کے حکمت پر غور کریں تو اس میں بڑا لطیف نکتہ نکلتا ہے جیسا کہ بارگاہ زمانہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک شخص بیمار تھا تو اس کی بیٹی اس کو دیکھنے کے لئے اجازت چاہتی تھی شوہر اجازت نہیں دیتا تھا بار بار عرض کی گئی منع کر دیا گیا یہاں تک کہ اس کے باپ کا انتقال ہو گیا تو فرمایا گیا کہ اس عورت کی اپنے شوہر کی فرما برداری کی وجہ سے اللہ نے اس کے والد کی مغفرت فرما دی اللہ اکبر ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے والدین بخشے جائیں اس کے جس عمل سے تو یہاں پر بیوی کے شوہر کی فرما برداری کی وجہ سے اس کے والد کی بخشش ہو گئی یہاں میں اپنی بہنوں کو کہنا چاہوں گی کہ نہ صرف یہ کہ یہاں وہ اپنے شوہر کی فرما برداری کو ترجیح دیں اسی طرح جب ان کے سامنے ایسا مرحلہ آ جائے کہ جہاں پر شوہر کے والدین کی فرما برداری کی بات ہو تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی آخرت کی فکر کرے کیونکہ فرمایا کہ مطلب والدین جو ہیں وہ جنت کے دروازوں میں سے دروازہ ہے لہذا بیوی کو چاہیے وہ اپنے شوہر کو ترغیب دے کہ وہ اپنے والدین کی خدمت کرے اپنے والدین کی فرما برداری کرے کیونکہ یہاں بھی ایک مرحلہ آتا ہے نا بیوی کہتی ہے میری مانو والدین کی مت مانو تو یہاں دیکھیں کہ اس کی اس کے شوہر کی جو آخرت ہے وہ اس کے والدین کی فرما برداری میں پہنشیتا ہے لہذا ایک نیک خاتون ایک اچھی عورت اسلام کی امدہ خاتون جو اپنے شوہر کی آخرت کی فکر کرتی ہے اس کے لئے جنت کا سامان کرتی ہے تو وہ اپنے شوہر کو ترغیب دلائے گی کہ وہ اپنے والدین کی خدمت کرے بہت خوبصورت بات کیا آپ نے کیونکہ اگر یہ بات ہم تمام خواتین سمجھ لیں تو پھر میرا خیال ہے کہ جو جھگڑے گھروں میں ہوتے ہیں ساس اور بہو کے وہ تو بالکل ہی ختم ہو جائیں تو اللہ اللہ ہم سب کو توفیق دے میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گے صفحہ فاطمہ صاحبہ آج پرگرام میں آپ تشریف لائیں آپ کا شکریہ اگر ہم والدین کی کوئی بھی نافرمانی کرتا ہے تو اس کی سزا پھر کیا ہے دیکھیں 이 قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ شکر بجا لاؤ میرا اور اپنے والدین کا تو یہ بات اللہ تبارک و تعالی نے جو بیان فرمائی اور اپنے شکر کے ساتھ والدین کے شکر کو ذکر فرمایا تو گنیادی طور پر یہاں پر یہ نقطہ نکلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا اپنے شکر के साथ वालदेन के शुकर का जिकर फरमाना यकीना इस तरफ मतवज़ कर रहा है के वालदेन को नाराज करना ये अल्लाह तबारा कब ताला के घजब को उभारने का सबब बनता है आजकर हम अपने मौशरे में देखते हैं जावजा इस किसम की खबरें हमें सुनाई देती हैं के वालदेन को खतल कर दिया गया या माद अल्लाह घर से निकाल दिया गया तो ये यकीना इस तरफ ले जाना अवाम को ये बनियादी तोर पर और और अधिस मुबारका अधिस रसूल अल्लाह अल्ही वाली वसल्म और सुनत करीमा से दूर होने का नतीज़ा है वरना अगर अधिस करीमा का मुटाला किया जाए तो सरकार नभी करीम अल्ही सुलात वसलाम ने इर्शाद फरमाया कि क्या मैं तुमें कबीरा गुना हो में से सबसे जादा कबीरा गुना यानि जो सबसे जादा सक्त कबीरा है वो ना बताओं और ये बात तीन मरतबा इर्शाद फरमाई और आखिर में सरकार अल्ही सुलात वसलाम ने इसका जवाब देते हुए ये बात बयान फरमाई के तो ये दो बनियादी चीजे यानि कबीरा गुनाहों में जो सबसे ज़्यादा अखबस सबसे ज़्यादा खबीस तरीन है सबसे ज़्यादा सक्त है वो दो चीजे सरकार अल्ही सुलात वसलाम में बयान फरमाई इसके साथ ही एक और हदीस पाक का मفہوم अर्स करना चाहूंगी कि नभी करीम अल्ही सुलात वसलाम ने इर्शाद फरमाया कि जो शख्स सुबो इस हाल में करता है कि वो अपने वालदेन का फरमा बरदार हो तो उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिये जाते हैं और वो शख्स मलعون है मन अक्का वालिदैही यानि जिसने अपने वालदेन की ना फरमानी की बहुत अच्छीन वाक्त तो यहां पर मैं पेगाम यह देना चाहूंगी कि इसलाम हमें ओल्ड हाउस का कॉनसेप्ट नही देता इसलाम हमें यह कॉनसेप्ट देता है यानि उनकों तक तकलीफ से बचाना है तो बलके यहां तक फरमाया गिया कि अकर काफिर हैं तब भी उनके खित्वत बचाला हो अधना से अधना जो तकलीफ है उससे भी पहले ही पुरान करीम ने रोख दिया ताके इस तक नौबत ना आए आए आखिरमाने वालदैन की नाफ यासकुल फासिकाईन यानि फासिकों में जो बदतरीन लोग हैं उन में सबसे बदतर करार दिया है और अजाब इनार का खकदार करार दिया है लग तबरकव ताले हम सबको नाखिबाने समया बहुत बहुत शुक्रिया एक सवाल पर जल्दी से और करना चाहूंगे ये वक्त बड़ा मुख्तसर हमारे पास होता है सभासाइबा मुख्तसर ये बता दीचिका के वालदین के हुकुक हैं क्या बहुत शुक्रिया, सबसे पहले तो वालदेन की इजदत, उनसे महबबत और खुद नभी करीम से लाउतर सुन्द ने फरमाया कि तुम पर वालदेन की नाफरमानी को हराम करार दे दिया तो उनकी फर्माबरदारी की जाए, उनको फॉलो किया जाए क्योंकि वो आपकी तर्बियत के लिए माजमीन की तरह हैं, बापास्मान की तरह हैं तो ये कैफ़त इसी तरह हैं तो उनकी नाफरमानी से बचा जाए, उनकी फर्माबरदारी खियार की जाए और बुड़हाबे में अगर उनको पाहे, तो उनकी खिदमत करें, और उनकी वफात के बाद, उनके दोस्तों से तालुक रखें, और उनकी मगफिरत के दुआ करें, और उनके लिए सदकात और खेरात करता रहें, इससे बेहतरी, बोई और इस्लाम जाए, फर्हाना एक और और कहना चाहूंगी कि अपने वालदेन पर खर्च करें, और अगर वो उसके उपर सक्ती करें, तो उनकी सक्ती को बरदाश्त करें, और उनके साथ नरमी और हुसने सुलूक करें. वो हमारे प्यारे आखरज PP ने बहुत प्यारी-प्यारी बाते हमें बताइं है कि कभी उनके आगे ना चलो और उनसे पहले ना बैठवे też अदब की बाते हैं और उनका नाम लेके न पकारो बहुत से बच्चे ऐसा करते हैं लेकिन उनको मजाक में भी ऐसा नहीं करना चाहिए तो ये हैं तो बहुत चोड़ी बात है लेकिन इनका अजर बहुत बड़ा है तो यकीन हमें इन तमाम बातों का बहुत ख्याल रखना है कि वालदेन का अदब जो है वो सबसे एहम है और जिसने वालदेन का अदब किया उनके खिदमत की उसने दुनिया भी पाली और उसने आखरत भी पाली तो यकिनन हमें अपने वालदेन का हर तरहां से इतराम करना है आज का सेग्मेंट इनी सवालों जवाब के साथ मुकमल कर रहे हैं और इन्शालला आने वाले दिनों में मज़ीद मौज़वात पर गुफ्तगु जारी रहेगी और हम जैसे पहले भी कह चुके हैं कि वो खवातीन जिनके दिलों में कोई सवाल है और वो कुछ जानना चाहती हैं पूछना चाहती हैं हमारी आलमात यहां मौजूद हैं जरूर सवाल करें और आएंदा आने वाले दिनों में आउडियन से भी हम सवालात लेते रहेंगे आज का सेग्मेंट यहीं तक हमें इजाज़ा दीची इन्शाला आपसे कल मिलेंगे अल्ला हाफिज